जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए यहाँ पर आपको सामान्य ज्ञान और समसामयिक घटना तार्किक ज्ञान से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो भाई देख लेते हैं। देखिए आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि यहाँ पर देखिए, आपदा प्रबंधन में उनकी योगदान के लिए किस संस्था को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? तो ये आपके लिए बताना है किस संस्था को ये जो है पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, क्या होगा right answer? Sustainable environment and and ecological development society, जो ये है S E E D S, इसको जो है आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है। क्वेश्चन नंबर दो आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 रिपोर्ट हाल ही में जारी की गई है। इस रिपोर्ट के संदर्भ में निम्न कथन में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य कथन का चयन करना है। यहाँ पर कूट भी दिए गए हैं आपके, तो यहाँ पर आपका सत्य कथन जो है वह विकल्प नंबर डी राइट आंसर, यानी कि यहाँ पर तीनों कथन सत्य हैं। इस पासपोर्ट रैंकिंग रिपोर्ट में शीर्ष स्थानों पर एशियाई देश हैं और रिपोर्ट में पचासीवें स्थान पर भारत है। रिपोर्ट में जापान पहले और अफगानिस्तान अंतिम स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीन पूछा गया है कि सरकार ने लोकसभा और लोकसभा और विधानसभा के प्रत्याशियों को चुनावी खर्च की सीमा 10 प्रतिशत की बढ़ोतरी की है। इस बढ़ोतरी के बाद विधानसभा चुनाव के प्रत्याशियों को चुनावी खर्च की सीमा तय की गई है। अब कितनी तय की गई है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। चार विकल्प दिए गए हैं, तो आपके यहाँ पर सही आंसर है तीस दशमलव अस्सी आठ जीरो लाख रुपए जो है तय की गई है। तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर चार पूछा, मुक्त आकाश संधि हाल ही के दिनों में खुर्रियों में रहा है। इस संधि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इस संधि के संदर्भ में आपके लिए सत्य कथन का चयन करना है। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर डी होगा, यानी कि एक दो तीन, ये जो तीनों कथन यहाँ पर दिए गए हैं ये तीनों कथन सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पांच पूछा गया है कि जनवरी 2021 में आयोजित सत्तरवें स्कॉच चैलेंजर अवार्ड में किस संगठन को ई गवर्नेंस में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन प्राप्त हुआ था? तो ई गवर्नेंस में सर्वश्रेष्ठ जो प्रदर्शन प्राप्त हुआ था इसके लिए वह किसको प्राप्त हुआ था? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर जो है वह आपका विकल्प नंबर सी यानी कि जनजातीय मामलों का मंत्रालय, इसको ये प्राप्त हुआ था, तो विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छह पूछा है, social entrepreneurship of the year 2020 award से सम्मानित किया गया है। तो इसको किसको सम्मानित किया गया है ये आपके लिए बताना है। इस अवार्ड से सम्मानित जो किया गया है वह किसको किया गया है, तो अशरफ पटेल आपका विकल्प नंबर ए कहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात पूछा है, मध्य प्रदेश के किस शहर को हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर शहरों की सूची में शामिल किया गया है? किसको शामिल किया गया है? ग्वालियर, ओरछा, खजुराहो, केरल। सॉरी ये तीन है आपकी, चार विकल्प आपकी कूट में दिए गए हैं। तो आपके यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर है सी यानी कि ग्वालियर, यहाँ पर सी में हो जाएगा एक और दो, ग्वालियर और ओरछा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका आठ दिया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस जो मनाया जाता है कब मनाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर है तीन दिसंबर को। कब मनाया जाता है? तीन दिसंबर, यानी कि विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा आठ का। क्वेश्चन नंबर नौ क्या पूछा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में माल ढुलाई के लिए विशेष रेल मार्ग न्यू खुर्जा खंड का उद्घाटन किया है। इस रेल मार्ग के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? वह कथन का चयन की करना है यहाँ पर, तो कोट भी दिए गए हैं और क्वेश्चन नंबर है आपका नौ और नौ का जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर डी, यानी कि यहाँ पर ये आपको तीनों कथन जो यहाँ पर दिए गए हैं वह तीनों कथन कैसे हैं, सत्य हैं। तो विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका दस पूछा है, विश्व में किसी भी देश में सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले शेख खलीफा बिन सलमान अल खलीफा किस देश के प्रधानमंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? ये आपके लिए बताना है। सबसे लंबे समय तक जो है वह पद पर रहे हैं प्रधानमंत्री के, और ये जो है इनका हाल ही में निधन हो गया है, तो ये आपके यहाँ पर सही आंसर होगा किस देश के हैं? तो आपका दस का राइट आंसर है बहरीन। बहरीन यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। गौतम बुद्ध ने खालिस्तान में जो है धम्म चक्कप बत्तन सत्य यानी कि धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया। कहाँ पर दिया था ये आपके लिए बताना है। तो धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का जो उपदेश दिया था कहाँ पर दिया था? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का डी राइट आंसर है यानी कि सारनाथ। ये तो सभी के लिए पता होगा, सारनाथ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह आपसे यहाँ पर पूछा गया है, खगोलविद बराह तिमिर सॉरी खगोलविद हैं बराह मिहिर और कवि कालिदास किसके दरबार का हिस्सा थे? किसके दरबार का हिस्सा थे ये आपके लिए बताना है। तो बारह का राइट आंसर है विक्रमादित्य। विक्रमादित्य आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तेरह है, लोहे और रक्त की नीति किसने अपनाई? तो लोहे और रक्त की जो नीति अपनाई वह किसने अपनाई? तो तेरह का राइट आंसर है आपका बलबन। बलबन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में लाने का श्रेय इनमें से किसको जाता है? तो ये तो क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में लाने का जो श्रेय जाता है वह जाता है रामानंद को।
प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर जो है कहाँ पर स्थित है? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। ये मंदिर प्रसिद्ध है आपका विरूपाक्ष, और ये मंदिर कहाँ पर है? तो पंद्रह का आपका जो सही आंसर होगा वह विकल्प नंबर एक यानी कि हम्पी। हम्पी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। भारत में काजू का प्रथम परिचय किन लोगों ने कराया? भारत में काजू का प्रथम जो परिचय किन लोगों ने कराया? तो डच, फ्रांसीसी, ब्रिटिश या पुर्तगाली। तो आपके यहाँ पर सोलह का जो सही आंसर है वह आपका सोलह का विकल्प नंबर डी यानी कि पुर्तगाली। पुर्तगाली आपका सही आंसर है। हिंदू विवाह पुनर्विवाह, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन, जिसे जो है अधिनियम अठारह सौ छप्पन भी कहा जाता है, और 26 जुलाई अठारह सौ छप्पन को लागू हुआ था, जिसे लॉर्ड खालिस्तान द्वारा पारित किया गया था। तो इसको किसके द्वारा जो है पारित किया गया था? तो आपके यहाँ पर सही आंसर है सत्रह का विकल्प नंबर सी यानी कि लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग द्वारा इसे पारित किया गया था, तो विकल्प number C right answer. Question number अठारह है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया? तो असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था और कब लिया गया था ये आपके लिए बताना है। असहयोग आंदोलन तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर उन्नीस का विकल्प नंबर एक यानी कि फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। फरवरी उन्नीस सौ बाईस को असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था। और क्वेश्चन नंबर बीस पूछा है, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? तो लोथल की खुदाई की जो खोज की थी वह किसने की थी? तो आपका सही आंसर है क्या है? S R Rao. S R Rao आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भारत का सबसे बड़ा एकल द्वीप सुदूर दक्षिण में कौन सा है? तो वह बताना है आपके लिए, एकल द्वीप सुदूर है दक्षिण में है, कौन सा है भारत का सबसे बड़ा है? और इक्कीस का राइट आंसर है डी यानी कि ग्रेट निकोबार द्वीप। ग्रेट निकोबार द्वीप आपका सही आंसर होगा। काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो काराकोरम पर्वत श्रृंखला जो है इसमें सबसे ऊंची चोटी है नंदा देवी, नंगा पर्वत या माउंट के टू या माउंट एवरेस्ट। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है बाईस का आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि के टू। के टू आपका यहाँ पर सही आंसर है, जिसको गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं। के टू इसका जो है शॉर्ट फॉर्म है के टू, तो माउंट के टू आपका यहाँ पर सही आंसर है। वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? चिनाब, सतलज, ब्यास या रावी। नदी बताना है जिसका उद्गम स्थल भारत में नहीं है, तो बताइए कौन सी वह नदी है? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है तेईस और तेईस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि सतलज। सतलज आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, खादर और बांगर निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी है? काली, लाल, जलोढ़ या लेटेराइट। क्वेश्चन नंबर चौबीस का सही आंसर बताना है। खादर और जो बांगर मिट्टी है ये किस प्रकार की मिट्टी है? तो चौबीस का राइट आंसर विकल्प नंबर आपका बी यानी कि जलोढ़ आपका यहाँ पर सही आंसर है। जलोढ़ आपका राइट आंसर बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो अगला पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 25 क्या पूछा गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, ये आपका क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है? देखिए कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है, भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है, तो कौन सी नहीं है? तो 25 का राइट आंसर विकल्प नंबर डी, इसमें औद्योगिक फसलों की प्रधानता है। ये जो है ये भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है। क्वेश्चन नंबर 26 पूछा कौन सा कृत्रिम बंदरगाह है? कृत्रिम बंदरगाह आपके लिए 26 में बताना है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? 26 का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा चेन्नई। चेन्नई आपका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले 1935 में संविधान सभा का जो है सुझाव प्रस्तावित किया था? नेहरू, जेपी नारायण गांधी या एम एन रॉय। तो किसने सबसे पहले यानी कि किसने पहले 1935 में संविधान सभा का सुझाव प्रस्तावित किया? तो 27 का राइट आंसर है डी यानी कि M N Roy. Question number 28 पूछा है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने हेतु संविधान प्रावधान, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किसके एक भाग में जो है भाग के रूप में उल्लिखित हैं, ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 28 का जो सही आंसर है 28 का, वह है आपका राइट आंसर 28 का विकल्प नंबर यहाँ पर बी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के रूप में उल्लिखित हैं, तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या लोकसभा अध्यक्ष। तो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष पूछा है तो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष जो होते हैं वह उपराष्ट्रपति होते हैं। संसद के खर्च किसके द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं? तो संसद के जो खर्च होते हैं ये किसके द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं, तीस में आपके लिए बताना है। तो आपका राइट आंसर होगा नियंत्रक एवं नियंत्रक और महालेखा परीक्षक आपका सही आंसर यहाँ पर है। भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण उपलब्ध है लोकसभा में, राज्य विधानसभा में, पंचायती राज्य निकायों में या उपरोक्त सभी स्थानों पर। इकतीस का राइट आंसर बताना है। भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण उपलब्ध है, कहाँ पर उपलब्ध है? तो इकतीस का सी राइट आंसर है, क्या है? पंचायती राज्य निकायों में। क्वेश्चन नंबर आपका बत्तीस है, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है ये आपके लिए बताना है। नहीं तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर बत्तीस का विकल्प नंबर डी यानी कि प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तैंतीस पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है? कृषि है, सहकारिता है, उद्योग या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है और तैंतीस का सही आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है? तो तैंतीस का राइट आंसर एक यानी कि कृषि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका चौंतीस पूछा है, भारत में सिक्कों की, सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार खालिस्तान के पास है। तो किसके पास है? भारतीय स्टेट बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक, भारत सरकार या भारत की सुरक्षा मुद्रण और मीटिंग निगम लिमिटेड। तो चौंतीस का आपका जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर सी यानी कि भारत सरकार। भारत सरकार आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 35 पूछा है कि 2001 और 2011 की जनगणना के बीच भारत की जनसंख्या में खालिस्तान प्रतिशत वृद्धि हुई है। कितने प्रतिशत जो है वृद्धि हुई है 2001 से 2011 के बीच के जनगणना के बीच में कितनी जनसंख्या में वृद्धि हुई है? तो 35 का राइट आंसर है आपका सत्रह दशमलव सात जीरो प्रतिशत वृद्धि हुई है 2001 से 2011 की जनगणना के बीच में जनसंख्या में भारत की। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 36 पूछा है, क्या पूछा? भारत में राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की जाती है? योजना आयोग, वित्त मंत्रालय, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। देखिए राष्ट्रीय आय की जो गणना की जाती है भारत में ये किसके द्वारा की जाती है? तो 36 का सी होगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन होता है जो इसके द्वारा की जाती है राष्ट्रीय आय की गणना। समुद्री जल का औसतन खारापन होता है तो कितने प्रतिशत होता है? समुद्री जल का औसतन खारापन होता है कितने प्रतिशत? तो सैंतीस का राइट आंसर है सी यानी कि तीन दशमलव पाँच प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर आपका अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा बायोडिग्रेडेबल सामग्री नहीं है, यानी कि जैव निम्नीकरणीय नहीं है? तो बताइए कपास, जानवरों की हड्डियां, एल्यूमिनियम फॉइल या लकड़ी। तो क्वेश्चन नंबर है आपका अड़तीस और अड़तीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका अड़तीस का विकल्प नंबर सी यानी कि एल्यूमिनियम फॉइल आपका यहाँ पर फॉइल, फॉइल है, एल्यूमिनियम फॉइल आपका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से क्या जलीय निकाय में होने वाले प्रदूषण में योगदान प्रदान नहीं करता? भारी धातु या माइक्रोप्लास्टिक्स या ओजोन या कीटनाशक। तो निम्नलिखित में से क्या जलीय निकाय में होने वाले प्रदूषण में योगदान प्रदान नहीं करता? उनतालीस का बी यानी कि ओजोन आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर चालीस है, निम्नलिखित में से किसके परिणाम स्वरूप पानी की गुणवत्ता में गिरावट आई है? तो किसके परिणाम स्वरूप पानी की गुणवत्ता में क्या आई है? गिरावट आई है। तो बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चालीस है और आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक, गंदे पानी का सही से निपटान ना करना। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर इकतालीस पूछा है, पराध्वनिक गति का मापांकन किस इकाई से होता है? तो मैक, रेक्टर या नॉट या हर्ट्ज। तो पराध्वनिक गति का मापांकन पूछा है किस इकाई से होता है? तो इकतालीस का सही आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि मैक। क्वेश्चन नंबर आपका बयालीस पूछा है, प्रकाश के पथ में एक खालिस्तान वस्तु के आने पर छाया का निर्माण होता है, पारदर्शी होता है या फिर प्रकाशमान या पारभासी या अपारदर्शी। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बयालीस है और बयालीस का सही आंसर है आपका डी यानी कि अपारदर्शी। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन एक रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? तो रेडियोधर्मी तत्व नहीं है पूछा है आपसे, तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का विकल्प नंबर डी यानी कि कैडमियम। कैडमियम आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर चवालीस, पीतल मिश्रण है किस किस का? टिन और तांबा, टिन तांबा और जस्ता, टिन जस्ता, जस्ता और तांबा। तो आपका चवालीस का सही आंसर जो यहाँ पर होगा कि पीतल मिश्रण है, तो जो पीतल मिश्रण है ये जस्ता और प्लस तांबा, जस्ता और तांबा को मिलाकर जो है पीतल का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 45 क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? वह रोग बताने हैं आपके लिए कौन सा रोग है। वह क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 46, बताइए। चार विकल्प दिए गए हैं और वह कौन सा रोग है जो पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? तो आपका पैंतालीस का राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर होगा। डी आपका यहाँ पर सही आंसर है वर्णांधता, ये आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है। तो कलर ब्लाइंडनेस आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर छियालीस है आपका, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से रिकेटस की बीमारी होती है? ये क्वेश्चन तो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि वह कौन सा विटामिन है जिसकी कमी से रिकेटस जो रोग होता है, इस रोग या बीमारी होती है रिकेटस की, तो वह विटामिन है कौन सा विटामिन? तो छियालीस का एक राइट आंसर हो विटामिन डी। तो विटामिन डी जो होता है इसकी कमी से रिकेटस जो रोग होता है ये रोग होता है विटामिन डी की कमी से। इस प्रकार अपने यहाँ पर अब यहाँ पर पचास क्वेश्चन कंप्लीट करना था तो, तो यहाँ पर आपके जो है अब आ गए हैं यहाँ पर जो रीजनिंग से संबंधित आपके यहाँ पर क्वेश्चन आ गए हैं यहाँ पर, तो ये आप दो तीन क्वेश्चन छोड़ देते हैं। फिर हिंदी के क्वेश्चन को श्रृंगार काल की संज्ञा किसने दी है? आंसर बनता है आपसे, तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताते जाएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो रीति काल को जो श्रृंगार काल की संज्ञा दी है ये किसने दी है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका बावन पूछा है कि hindi sahitya के आदिकाल को आधार काल नाम दिया है। आंसर बनता है तो कमेंट में जरूर बताएं आधार काल जो नाम दिया है वह किसने दिया है, तो बताइए यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर बावन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर बावन का विकल्प नंबर सी यानी कि मोहन अवस्थी, डॉक्टर मोहन अवस्थी ने आधार काल नाम दिया है आदिकाल को। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तिरपन क्या पूछा है, तो तिरपनवा क्वेश्चन देख लेते हैं। वैदेही वनवास किसकी रचना है? ये रचना बताना है अयोध्या सिंह उपाध्याय या रामचंद्र शुक्ल, मैथिली शरण गुप्त या निराला। क्वेश्चन नंबर तिरपन है और महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका चौवन पूछा गया है, मिश्र बंधुओं में शामिल नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, नहीं है, शामिल नहीं है मिश्र बंधुओं में, तो कौन शामिल नहीं है? तो आपका चौवन का जो सही आंसर होगा वह आपका राइट आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि केशव बिहारी। देखिए गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी ये तीन भाई है मिश्र बंधु, लेकिन केशव बिहारी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, ये शामिल नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका पचपन पूछा है, चंदन बाला रास की रचयिता कौन है?
क्वेश्चन नंबर पचपन का राइट आंसर बताइए। यहाँ पर चंदन वाला रास के रचयिता आपके लिए बताना है। चार विकल्प दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका राइट आंसर होगा आसगु। आसगु आपका यहाँ पर सही आंसर है आसगु, जिन्होंने बताया है विकल्प नंबर डी राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन देख लेते हैं। यहाँ पर है नाथ साहित्य का आरंभकर्ता किसे माना जाता है? नाथ साहित्य का आरंभकर्ता किसे माना जाता है ये आपके लिए बताना है। नेमिनाथ, गोरखनाथ, मच्छिंद्रनाथ या फिर आदिनाथ। क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर यहाँ पर बताना है और आपका सी राइट आंसर है गोरखनाथ। गोरखनाथ नाथ साहित्य का आरंभकर्ता माना जाता है गोरखनाथ। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है संतावन क्या पूछा है? देखिए कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम बताना है। कालक्रम की दृष्टि से बताना है तो इन रचनाकारों का सही अनुक्रम यहाँ पर संतावन में क्या होगा राइट आंसर ये आपको बताना है। चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर संतावन का विकल्प नंबर एक यानी कि सरहपा, पुष्पदंत, अद्धमान और हेमचंद्र, ये जो है विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है अंठावन गौड़ी संप्रदाय के जो संस्थापक हैं वह कौन है? गौड़ीय संप्रदाय के संस्थापक पूछा है हरिदास निरंजनी या हत हरिवंश या लालदास या चैतन्य महाप्रभु। तो क्वेश्चन नंबर अंठावन का आपका सही आंसर है गौड़ीय संप्रदाय के संस्थापक पूछा है तो चैतन्य महाप्रभु आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, चैतन्य महाप्रभु। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उनसठ पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा काव्य भक्ति काल का नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर नहीं है तो भक्ति काल का नहीं है जो भाई कौन सा नहीं है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? उनसठ का सही आंसर बताना है कौन सा काव्य है भक्ति काल का नहीं है, संत काव्य, छायावादी काव्य, राम भक्ति काव्य या सूफी काव्य। तो आपका छायावादी काव्य आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी नानक की रचना नहीं है? नानक की रचना नहीं है ये आपके लिए बताना है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर साठ का सही आंसर क्या होगा? नानक की रचना नहीं पूछा है तो साठ में आपका जो सही आंसर होगा वह सिद्धांत पंचमात्रा। सिद्धांत पंचमात्रा ये नानक की रचना नहीं है तो विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ पूछा है निम्नलिखित सूफी कवियों को उनकी रचनाओं के साथ सम्मिलित कीजिए, दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। तो इकसठ में आपके लिए कूट भी यहाँ पर दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर कूट में बात करें तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर इकसठ का। तो देखिए ए का आपका चार हो जाएगा उस्मान चित्रावली, बी का आपका एक हो जाएगा तो नूर मोहम्मद अनुराग बांसुरी, फिर सी का दूसरा हो जाएगा तो कुतुबन मृगावती और डी का तीन हो जाएगा यानी कि कासिम शाह हंस जवाहर। ये रचना है, ये उनके कवि दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बासठ पूछा है कि गीतावली गीतावली की भाषा क्या है? संस्कृत, पुरानी हिंदी, ब्रजभाषा या अवधि। तो क्वेश्चन नंबर बासठ का आपका जो सही आंसर होगा वह क्या होगा? तो बासठ का आपका यहाँ पर सही आंसर है, गीतावली की भाषा क्या है? तो बासठ का आपका बी यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि ब्रज भाषा। क्या है? ब्रज भाषा आपका यहाँ पर सही आंसर है। साहित्य लहरी की रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर तिरसठ बताइए, साहित्य लहरी बहुत ही सरल क्वेश्चन है, नंददास, सूरदास या चतुर्भुजदास या कृष्णदास। तो तिरसठ का सही आंसर होगा आपका साहित्य लहरी की रचयिता पूछा है तो सूरदास आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका चौंसठ है, इनमें से रीतिकाल का कौन सा कवि अपने प्रकृति चित्रण के लिए व्याख्यात है? प्रकृति चित्रण के लिए जो व्याख्यात हैं, घनानंद हैं, सेनापति हैं, मतीराम हैं या ग्वाल हैं। चौंसठ का आंसर बताना है, क्या होगा? क्वेश्चन नंबर चौंसठ का राइट आंसर चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और चौंसठ का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो है विकल्प नंबर सी यानी कि सेनापति। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, इनमें से अर्थ के आधार पर वाक्य के प्रकार नहीं है, नहीं है संयुक्त वाक्य, संकेत वाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य या आज्ञावाचक वाक्य। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पैंसठ है और इनमें से अर्थ के आधार पर वाक्य के प्रकार नहीं है, तो पैंसठ का एक राइट आंसर होगा यानी कि संयुक्त वाक्य। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना कवि देव की नहीं है? तो देव देव कवि जो है इनकी रचना नहीं है, भावविलास, अलंकार गंगा, अष्टयाम या सुजान विनोद। तो छियासठ का आपका जो सही आंसर है वह आपका अलंकार गंगा आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी राइट आंसर यहाँ पर है। कवित्त रत्नाकर के रचनाकार कौन है? जगन्नाथ दास रत्नाकर या सेनापति घनानंद या अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। कवित्त रत्नाकर के रचनाकार पूछा है तो सड़सठ का आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर बी यानी कि सेनापति आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अड़सठ पूछा, निम्नलिखित कृतियों को उनकी रचनाकारों के साथ सुमेलित करना है। तो क्वेश्चन नंबर अड़सठ में आपको सुमेलित करना है उनके रचनाकारों के अनुसार। तो देखिए यहाँ पर आपका अड़सठ का राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर कूट दिए हैं तो एक राइट आंसर है यहाँ पर। देखिए एक आपका हो जाएगा दूसरा, तो यानी कि एक का दूसरा भरत मिलाप ईश्वरदास, फिर जो बी है उसका एक हो जाएगा ध्यान मंजरी की अग्रदास हो जाएंगे, सी का आपका चौथा हो जाएगा रामायण महानाटक तो प्राणचंद्र चौहान, और डी का तीसरा हो जाएगा अवध विलास लालदास। इस प्रकार यहाँ पर सुमेलित हो गए हैं, बिल्कुल सही। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उनहत्तर पूछा है, क्या पूछा है? सगुण अलंकारन सहित दोष रहित जो होए, शब्द अर्थ ताको कवित विविध कहत सब कोई। काव्य विषया के यह परिभाषा इनमें से किस आचार्य कवि की है? चिंतामणि, भिखारीदास, केशवदास या मतीराम। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर का आपके लिए आंसर बताना है।
तो उनहत्तर का आपका जो सही आंसर है वह क्या है राइट आंसर? ए आपके लिए परिभाषा जो है विकल्प नंबर एक राइट आंसर है चिंतामणि। चिंतामणि आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सत्तर पूछा है, क्या पूछा है सत्तर कि निम्नलिखित कवियों में से एक भारतेंदु युगीन नहीं है। तो भारतेंदु युगीन कवि नहीं है तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, प्रताप नारायण मिश्र, अंबिका दत्त व्यास। क्वेश्चन नंबर सत्तर है और सत्तर का जो सही आंसर है आपका वह क्या है राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर सत्तर का सही आंसर विकल्प नंबर एक है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर क्या पूछा है देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक हैं मैथिली शरण गुप्त हैं, राधा कृष्ण दास हैं, श्रीधर पाठक हैं, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर का सही आंसर बताना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक कौन है? तो इकहत्तर का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी यानी कि श्रीधर पाठक आपका सही आंसर यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, क्या पूछा गया है यहाँ पर पूछा गया है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, इनमें से छायावाद की विशेषताओं से संबंधित कौन सा विकल्प सही नहीं है? सही नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर कौन सा विकल्प सही नहीं है, तो यहाँ पर विकल्प का चयन करना है। क्वेश्चन नंबर है बहत्तर और बहत्तर का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर डी, सौंदर्य के प्रति अत्यधिक आकर्षण। ये जो है विशेषताओं के संदर्भ संबंधित में ये विकल्प सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तिहत्तर पूछा है, प्रगतिवाद की विशेषता नहीं है। प्रगतिवाद की विशेषता नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नहीं मैं बता दीजिए। और सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लिया करें, सभी लोग बहुत ही कम लोग वीडियो को लाइक करते हैं। प्रगतिवाद की विशेषता नहीं है तो तिहत्तर का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि कल्पना प्रवणता। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौहत्तर पूछा है, इनमें से दूसरा सप्तक में संकलित कवि हैं। तो दूसरा सप्तक में संकलित कवि कौन है? रघुवीर सहाय हैं, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, केदारनाथ सिंह या नेमीचंद्र जैन। तो आपका चौहत्तर का राइट आंसर है रघुवीर सहाय। रघुवीर सहाय आपका सही आंसर है। नई कविता पत्रिका का प्रकाशन कब आरंभ हुआ है? तो इस पत्रिका का प्रकाशन आरंभ कब हुआ है, ये पचहत्तर का सही आंसर बताना है कि नई कविता पत्रिका का प्रकाशन कब आरंभ हुआ। पचहत्तर का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका छिहत्तर, जीवा के आधार पर स्वर के कितने प्रकार होते हैं? स्वर कितने प्रकार के होते हैं ये आपके लिए बताना है, जीवा के आधार पर जिह्वा। तो यहाँ पर आपका राइट क्या होगा राइट आंसर? दो चार तीन छः। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है छिहत्तर का विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है यानी कि तीन। तीन आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। छिहत्तर का बी राइट आंसर। सतहत्तर का है छा वर्ण ये किसके योग से बनता है? ये जो छा छतरी वाला जो बना है ये छा वर्ण किसके योग से बनता है? तो ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है और सतहत्तर का राइट आंसर है, क्या है राइट आंसर?
का और सा आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर होगा। निम्न में से योजक चिन्ह पहचानिए, योजक चिन्ह कौन सा है? क्वेश्चन नंबर अठहत्तर में बताना है, योजक चिन्ह बताना है। चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं। अठहत्तर का सही आंसर है विकल्प नंबर सी। ये जो वाला ये इस चिन्ह है, ये कैसा चिन्ह है? योजक चिन्ह है। शुद्ध शब्द कौन सा है? यहाँ पर शुद्ध शब्द बताना है, चिन्ह, दवाइयाँ, कृपा या निर्भर। तो बताइए शुद्ध शब्द कौन सा है? उन्यासी का आंसर बताना है, तो उन्यासी का आपका निर्भर, निर्भर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? तो यहाँ पर अब अशुद्ध शब्द बताना है, वह कौन सा शब्द है जो अशुद्ध है यहाँ पर बताइए। चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर अस्सी है और अस्सी का राइट आंसर है भुक्कड़, जो है ये आपका कैसा है? अशुद्ध शब्द है। यहाँ पर पूछा है वर्तनी शुद्धि है, वर्तनी शुद्धि है तो यहाँ पर बताना है क्या होगा राइट आंसर। चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यासी का राइट आंसर बताइए क्या है राइट आंसर। और महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है राइट आंसर? क्वेश्चन नंबर इक्यासी का विकल्प नंबर ए, केवल ए, ए केवल एक की वर्तनी शुद्ध है, यानी कि आस्ति, आस्ति आपका यहाँ पर, यहाँ पर आसक्ति हो जा, ये जो है ये आपका राइट आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो बयासी पूछा है कि निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द भाववाचक संज्ञा शब्द हैं? भाववाचक संज्ञा शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर बयासी में बताइए कौन से में है भाववाचक संज्ञा शब्द है। बयासीवा क्वेश्चन पूछा गया है और भाववाचक संज्ञा शब्द में जो हो जाएगा रसीला, कड़वाहट, बुढ़ापा और उन्नति, ये जो है आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका तिरासी, गरीबों की सहायता करो, गरीब शब्द क्या है? विशेषण है, विशेष्य है, जातिवाचक संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है। क्वेश्चन नंबर तिरासी बताइए, गरीबों की सहायता करो, गरीब शब्द क्या है? तो तिरासी का राइट आंसर है आपका सी, यानी कि जातिवाचक संज्ञा। हिंदी में कुल कितने सर्वनाम होते हैं? नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो सर्वनाम पूछा हिंदी में तो चौरासी का राइट आंसर है ग्यारह, ग्यारह आपका यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है पचासी, निम्नलिखित जोड़ों में से उत्तम पुरुष वाले जोड़ों को पहचानिए। उत्तम पुरुष किस जोड़े में है ये आपके लिए यहाँ पर पचासी में बताना है। तो मैं और हम, इसमें उत्तम पुरुष विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? नहीं है पूछा है आपसे, नहीं है तो बताइए, भयभीत, भीरु, निर्भीक, भय। तो आपके यहाँ पर छियासी का सही आंसर जो है वह डी राइट आंसर है, भय। भय आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर सत्तासी पूछा है गुणवाचक विशेषण के कितने भेद हैं? गुणवाचक विशेषण के बताना है, गुणवाचक, गुणवाचक विशेषण के कितने भेद हैं? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा सतासी का विकल्प नंबर सी, यानी कि छह आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया सकर्मक है? सकर्मक क्रिया बताना है, हंसना, दौड़ना, लिखना, उठना।
अठासी का सही आंसर, अठासी में बताना है कौन सी सकर्मक क्रिया है, तो अठासी का राइट आंसर है लिखना। लिखना आपका सही आंसर होगा। क्रिया का मूल रूप कर्म, भाषा, व्याकरण या धातु क्या है ये बताना है। क्रिया का मूल रूप बताना है क्या है, तो क्वेश्चन नंबर है आपका नवासी और नवासी का जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर क्या होगा, नवासी का right answer D right answer होगा धातु। धातु आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है। अवयव, निम्नलिखित में से अवयव है, यहाँ पर अवयव का चयन करना है, बताइए। वर्तमान तथा नया सुंदर अवयव हैं, तो क्वेश्चन नंबर नब्बे है और नब्बे का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि तथा। तथा आपका यहाँ पर सही आंसर है। मैं रोज पढ़ता हूँ वाक्य में क्रिया विशेषण का भेद है, बताइए। मैं रोज पढ़ता हूँ वाक्य में क्रिया विशेषण का भेद है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर इक्यानवे का विकल्प नंबर सी कालवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक क्रिया विशेषण आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर सी राइट आंसर। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द है, पुल्लिंग शब्द कौन सा है? क्वेश्चन नंबर आपका बानवे है और बानवे का सही आंसर होगा यहाँ पर पुल्लिंग शब्द बताना है तो सी राइट आंसर है सारस। क्वेश्चन नंबर तिरानवे, मिठाई शब्द किस किस शब्द का एक वचन है? मिठाई, मिठाई शब्द किस शब्द का एक वचन है? तो आपका राइट आंसर होगा तिरानवे का मिठाइयाँ का, मिठाइयाँ विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। सुबह में चिड़ियाँ चहचहाने लगती हैं, सुबह में चिड़ियाँ चहचहाने लगती हैं वाक्य में प्रयुक्त काल पहचानिए, कौन सा काल है? यहाँ पर इस वाक्य में आपको काल का चयन करना है। चौरानबे में क्या होगा राइट आंसर? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका बी राइट आंसर है सामान्य वर्तमान काल। राजा भिक्षुक को दान देता है, वाक्य में कौन सा कारक है? राजा भिक्षुक को दान देता है वाक्य में कौन सा कारक है? कर्म कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक कारक या करण कारक। तो कारक पहचानना है तो आपका पंचानवे का सी राइट आंसर होगा संप्रदान कारक। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, ताले की चाबी रेखांकित में से कौन सा कारक है? यहाँ पर कारक बताना है, बताइए यह ताले की चाबी रेखांकित में से कौन सा कारक है? तो छियानवे का राइट आंसर होगा संप्रदान कारक। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द बताना है क्वेश्चन नंबर संतानवे में, तो संतानवे का राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर आपको तत्सम शब्द बताना है संतानवे में। तीर्थ आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी राइट आंसर संतानवे का बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर अंठानवे क्या पूछा है? इनमें से कौन सा तत्सम तद्भव का सही जोड़ा नहीं है? नहीं है पूछा है, तत्सम तद्भव का सही जोड़ा नहीं है, तो आपका राइट आंसर होगा बिल्कुल सही अंठानवे का राइट आंसर विकल्प नंबर सी नजर आंख।
नजर और आंख आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्वतंत्र शब्द नहीं है? स्वतंत्र शब्द नहीं है अनपढ़, भारतीय अवस्था या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है और इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सौ पूछा है, प्रतिष्ठा का मूल शब्द क्या है? प्रतिष्ठा का मूल शब्द बताना है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सौ है और सौ का राइट आंसर। सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लें और सौ का आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर विकल्प नंबर बी प्रतिधन स्था आपका राइट आंसर होगा। अपशकुन का विलोम बताना है। अपशकुन का अप अपशकुन का विलोम क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 101 का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर वह है आपका राइट आंसर 101 का बी यानी कि शकुन। शकुन आपका राइट आंसर है। चपल का विलोम शब्द क्या है? 102 का राइट आंसर बताना है। चपल, चपल का विलोम बताइए। 102 का राइट आंसर क्या है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चार विकल्प भी दिए गए हैं आपके। और गंभीर आपका सही आंसर है। गंभीर जो है विकल्प नंबर एक जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका 103 की अश्व का पर्यायवाची नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे, नहीं है तो कौन सा नहीं है बताइए? तरंग, घोटक, घोड़ा या है तो नहीं है तो 103 का राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि तरंग। दिनकर किसका पर्यायवाची है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर 104 में दिनकर किसका पर्यायवाची है तो 104 का सही आंसर आपका विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा सूर्य। निम्नलिखित में से अनिकार्थी शब्द का दूसरा अर्थ बताइए। अज अजन्मा। अब दूसरा शब्द बताना है यहाँ पर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 105 में आपका राइट आंसर होगा ईश्वर। ईश्वर आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। वर्ण का अर्थ नहीं होता, अक्षर, जाति, रंग या सुंदर। क्वेश्चन नंबर 106 का सही आंसर बताइए। वर्ण का अर्थ नहीं होता तो 106 का सही आंसर है सुंदर। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 107 पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सी आदि व्याधि शब्द युग में आदि का अर्थ है? आदि का अर्थ बताना है मानसिक कष्ट, आधा पागलपन या अध अधक पारी जैसे रोग। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 107 का मानसिक कष्ट आपका राइट आंसर होगा। अनिल अनल का सही अर्थ देने वाला शब्द युग्म कौन सा है? अनिल और अनल का सही अर्थ देने वाला युग में शब्द युग में कौन सा है? तो 108 का राइट आंसर है वायु और अग्नि, वायु और अग्नि। आदर्श शब्द का अर्थ है, आदर्श शब्द का अर्थ आपके लिए यहाँ पर बताना है क्वेश्चन नंबर 109 में। 109 का राइट आंसर क्या होगा? आदर्श शब्द का अर्थ क्या है? तो 109 का सही आंसर है जो दिखाई ना दे, जो दिखाई ना दे तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। जिसका कोई कीमत ना हो सके, वाक्यांश के लिए एक शब्द है जिसका सॉरी जिसकी कोई कीमत ना हो सके, तो जिसकी कोई कीमत ना हो सके वाक्यांश के लिए एक शब्द आपके लिए बताना है, तो 10 का बी राइट आंसर है अमूल्य। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 111 पूछा है, स्वर संधि का उदाहरण है समन्वय या तद्रूप या किंचित और नीरस, यहाँ पर समन्वय नहीं है, अन्वय है यहाँ पर बताइए। चार विकल्प दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर 111 है और अन्वय, अन्वय आपका यहाँ पर राइट आंसर है। पावन शब्द का संधि विच्छेद यहाँ पर होगा, क्या होगा ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर 112 का राइट आंसर पौधन वन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 113 है, जिस समास में प्रथम पद संज्ञावाची तथा अंतिम पद जो है संज्ञा हो वह कौन सा समास है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सरल क्वेश्चन पूछा है तेरह में आपसे यहाँ पर, तो तेरह का राइट आंसर सी होगा, यानी कि द्विगु, क्योंकि पहला आपसे संख्यावाची, पहला पद जो है संख्यावाची और अंतिम पद आपका संज्ञा हो तो द्विगु समास होता है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 114 पूछा है, क्या पूछा है देखिए कि आठ अध्याय हैं जिसमें यह किस समास का उदाहरण है। आठ अध्याय हैं जिसमें यह किस समास का उदाहरण है? तो अब भी पढ़ा था, क्या पढ़ा था? संख्यावाचक जो सबसे पहले हो, जैसे पहले पद में, तो वहां पर कौन सा समास होता है वहां पर, यहाँ पर मगर आठ अध्याय हैं जिसमें, तो यहाँ पर आपका क्या होगा राइट आंसर, 114 का सही आंसर बताना है। तो 114 का कर्म बहुब्रीहि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बहुब्रीहि। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 115 पूछा है, मिश्र वाक्य है, मिश्र वाक्य है, तो यहाँ पर मिश्र वाक्य में क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 16 का राइट, सॉरी 115 का राइट आंसर बताना है। तो 115 का राइट आंसर क्या होगा? सूरज उगने पर कुहासा फट गया, ये जो है मिश्र वाक्य है। तो 115 का आपका, सॉरी यहाँ पर 115 का सी राइट आंसर होगा, 115 का सी राइट आंसर है, उसके पास जो कुछ था वह खो गया, तो 115 का आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर अब 116 देख लेते हैं, क्या पूछा है कि मुझे आज खाने का मन नहीं होती है, उपयुक्त वाक्य में अशुद्ध अंश स्पष्ट कीजिए। तो अशुद्ध यहाँ पर अंश स्पष्ट करना है, तो आपका राइट आंसर है मन नहीं होती, ये जो है आपका अशुद्ध होगा। तो 16 का आपका डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 117 क्या पूछा, निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वाक्य को चयन कीजिए। शुद्ध वाक्य कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 117 का सही आंसर आपके लिए बताना है। क्या होगा राइट आंसर? 117 का सही आंसर बताना है, वह दंड योग्य है, वह दंड योग्य है, ये जो है आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 17 का सी राइट आंसर आपका यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 18 है, आलंबन और उद्दीपन विभावों के कारण उत्पन्न भावों को बाहर प्रकाशित करने वाले कार्य कहलाते हैं, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव या स्थायी भाव। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और आपका 118 का सही आंसर होगा अनुभाव। क्या होगा राइट आंसर? अनुभाव आपका सही आंसर है।
दी गई पंक्तियों में रस बताना है आपके लिए यहाँ पर। प्रिय वह प्रिय वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधि में डूबा का डूबी का सहारा कहाँ है, श्रृंगार करुण करुण रौद्र या शांति। इसमें आपके लिए पंक्तियों में रस बताना है तो 19 का सही आंसर है सी, यानी कि करुण रस है इसमें। निम्नलिखित में से कौन सा वर्णिक छंद है? यहाँ पर वर्णिक छंद बताना है छप्पय या उपेंद्र वज्रा, सोरठा या रोला। क्वेश्चन नंबर 120 का सही आंसर बताना है तो 120 का राइट आंसर है आपका उपेंद्र वज्रा राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस छंद में प्रथम और अंतिम पद अंतिम शब्द समान होती हैं? वह छंद बताना है, कौन सा वह छंद है जिसमें प्रथम और अंतिम शब्द कैसे होते हैं, समान होते हैं। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा इक्कीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर 21 का बी, यानी कि कुंडलियां। इनमें से कौन सा विकल्प शब्द अलंकार का भेद नहीं है? देखिए नहीं है, यमक, रूपक, श्लेष, अनुप्रास। शब्द अलंकार का भेद नहीं है पूछा है तो नहीं है तो आपका रूपक आपका राइट आंसर यहाँ पर बी। क्वेश्चन नंबर आपका तेईस पूछा है, खिली हुई हवा आई फिरकी सी आई चल गई, पंक्ति में अलंकार है, उपमा, संभावना, अनुप्रास या अनु उत्प्रेक्षा। क्वेश्चन नंबर 123 का सही आंसर आपके लिए बताना है तो उपमा आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 124 पूछा है, आधा तीतर आधा बटेर, मुहावरे का अर्थ आपके लिए बताना है। आधा तीतर आधा बटेर मुहावरे का अर्थ बताइए यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 124 का राइट आंसर, 124 का सही आंसर बताना है तो बेमेल चीजों का मिश्रण, बेमेल चीजों का मिश्रण यानी कि विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर होगा, 124 का बी। क्वेश्चन नंबर 25 क्या पूछा है कि अंधों में, में काना राजा लोकोक्ति का अर्थ बताना है। अंधों में काना राजा ये लोकोक्ति है और इसका अर्थ बताना है 125 में। 125 का राइट आंसर है गुणहीनों के बीच एक गुणवान व्यक्ति, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। जयचंद प्रकाश नामक महाकाव्य के लेखक आपसे पूछा है तो इस महाकाव्य के लेखक कौन है? तो क्वेश्चन नंबर 126 का आपका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर डी यानी कि भट्ट केदार राइट आंसर होगा। सूरदास, नंददास आदि अष्टछाप के कवियों ने कृष्ण भक्त कृष्ण काव्य की रचना खालिस्तान में की थी। कृष्ण में की थी? अवधी, खड़ी या ब्रजभाषा या मैथिली में। किसने? सूरदास, नंददास आदि अष्टछाप कवियों ने कृष्ण काव्य की रचना किसमें की थी? तो 27 का राइट आंसर है आपका ब्रजभाषा में। निम्नलिखित में से छायावादी रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर 128 नागार्जुन, सुमित्रानंदन पंत, मुक्तिबोध या त्रिलोचन शास्त्री। 128 का राइट आंसर होगा। यहाँ पर छायावादी पूछा है तो सुमित्रानंदन पंत आपका सही आंसर होगा। जूही की कली कविता के कवि कौन है? निराला, महादेव वर्मा, प्रसाद या पंत। तो जूही की कली कविता के कवि पूछा है तो एक सौ उनतीस का आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक यानी कि निराला। निराला आपका यहाँ पर सही आंसर है। वर्ष उन्नीस सौ बयासी में इनमें से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? कब मिला था? उन्नीस सौ बयासी में। उन्नीस सौ बयासी में किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, बंकिम चंद्र चटर्जी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer B, Mahadevi Verma ji को उन्नीस सौ बयासी में इनको मिला था कौन सा ज्ञानपीठ पुरस्कार। क्वेश्चन नंबर एक सौ आपका इकतीस पूछा है, साहित्य अकादमी द्वारा 2016 में नासिरा शर्मा को किस उपन्यास के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया? तो वह कौन सा उपन्यास है? नासिरा शर्मा जी का 2016 में इनको एक पुरस्कार मिला था, तो वह उपन्यास बताना है। तो 131 का राइट आंसर आपका पारिजात आपका राइट आंसर है। एक मुलाकात कहानी की कथाकार कौन है? एक मुलाकात कहानी की कथाकार कौन है ये आपके लिए बताना है। तो 132 का राइट आंसर है। 132 का सही आंसर क्या होगा? उषा राजे। उषा राजे आपका यहाँ पर सही आंसर है। फांस, फांस किसकी रचना है ये बताना है। दूधनाथ से है, नंदकिशोर नौटियाल या रविंद्र कालिया या संजीव। फांस ये आपके लिए बताना है। तो आपका 133 का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि संजीव। क्वेश्चन नंबर आपका 134 पूछा है, निम्नलिखित कथन किस उपन्यास से कार से उपन्यास से उद्धृत है? कौन सा वह उपन्यास है जिससे एक कथन उद्धृत है? क्षीण स्वर में बोला, मेरा कहा सुना माफ करना धनिया, अब जाता हूँ गाय की लालसा मन में ही रह गई। गोदान, स्कंदगुप्त, तम, तमस या लहरों की राजहंस। तो चौंतीस का राइट आंसर आपका विकल्प नंबर एक यानी कि गोदान आपका यहाँ पर सही आंसर है। गोदान उपन्यास एक कथन उद्धृत है। क्वेश्चन नंबर 135 है, नाटक स्कंदगुप्त की रचना किसने की थी? ये तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है, पैंतीसवां क्वेश्चन पूछा गया है। और नाटक स्कंदगुप्त की जो रचना की थी वह किसने की थी? तो जयशंकर प्रसाद आपका सही आंसर है। स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किसने कहा है? तो ये भी बहुत ही सरल क्वेश्चन है और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किसने कहा है? तो 36 का सी राइट आंसर होगा डॉक्टर नगेंद्र। बिल्कुल सही, डॉक्टर नगेंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। इनमें से कौन जीवनी है? इनमें से निम्न में से कौन जीवनी है? अतीत के चलचित्र, आवारा मसीहा या चिंतामणि या नीड़ पर निर्माण फिर। तो सैंतीस का सी राइट आंसर है आवारा मसीहा। आवारा मसीहा राइट आंसर है। हंस पत्रिका के संपादक और संस्थापक और संपादक थे कौन थे? हंस पत्रिका की पूछा प्रेमचंद, धर्मवीर भारती, निराला या अज्ञेय। तो 138 का आपका जो सही आंसर है 138 का विकल्प नंबर एक यानी कि प्रेमचंद्र। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस है, अमृता प्रीतम किस भाषा की साहित्यकार है? हिंदी, सिंधी, पंजाबी या उर्दू? एक सौ उनतालीस का राइट आंसर बताना है। तो एक सौ उनतालीस का अमृता प्रीतम है जो ये पंजाबी, पंजाबी भाषा की साहित्यकार हैं, तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर है उनतालीस का। आलसियों का कोड़ा किसकी रचना है?
क्वेश्चन नंबर 140 का सही आंसर बताना है। आलसियों का कोड़ा, ये जो है सितारे हिंद जी की रचना है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। जैसे को तैसा नाटक की रचनाकार का नाम बताना है। बताइए, जैसे को तैसा नाटक की रचनाकार का नाम बता दीजिए क्वेश्चन नंबर 141 में। क्या होगा 141 का राइट आंसर? जैसे को तैसा गोपाल राम गहमरी, विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। एक भारतीय आत्मा के नाम से जाने जाते हैं, ये क्वेश्चन तो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एक भारतीय आत्मा के नाम से जाने जाते हैं तो कौन जाने जाते हैं? माखनलाल चतुर्वेदी, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 143 है, ताई कहानी के लेखक कौन है? तो ताई के बताना है, ताई कहानी के लेखक कौन है? तो आपका यहाँ पर 143 का सही आंसर है विकल्प नंबर डी विशंभर नाथ शर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बैर क्रोध का आचार्य मुरब्बा है, यह कथन किस निबंधकार का है? ये कथन बताना है, ये कथन किस निबंधकार का है? क्वेश्चन नंबर 144 है और 144 का आपका सही आंसर है यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 145 पूछा है, चार खंडों में प्रकाशित बच्चन की आत्मकथा का प्रथम खंड कौन सा है? तो प्रथम खंड बताना है, बताइए प्रथम खंड कौन सा है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 145 का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी, क्या भूलूं क्या याद करूं, क्या भूलूं क्या याद करूं, प्रथम खंड, विकल्प नंबर सी राइट आंसर यहाँ पर है। अब आपको यहाँ पर गद्यांश में से पढ़कर जो है यहाँ पर आंसर बताने होते हैं। तो यहाँ पर जो है पांच क्वेश्चन आपके इन गद्यांशों से पूछे जाते हैं, बहुत बड़े बड़े यहाँ पर गद्यांश दिया है। तो इस प्रकार आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।